scout और Jonathan की controversy तब शुरू हुई जब Jonathan ने टू मिलियन हिट किए। तो scout की ऑडियंस ने बोला कि आप Jonathan के ऊपर रिएक्ट करो, तो scout ने ये बोला था।
गाइस मैं किसी बैन गेम खेलने वाले स्ट्रीमर्स के ऊपर रिएक्शन नहीं देना चाहता हूँ। बाकी आप बताओ किसके बारे में बात करना है, हम लोग उनके बारे में बात कर सकते हैं। बैन गेम खेल के ही पैसे छाप रहे हैं सर, रियलिटी में जियो सर।
अब ये वाला पॉइंट scout का बहुत सही लगता है कि वो देश के डिसीजन के साथ है कि देश ने अगर गेम बैन किया तो वो नहीं खेलेगा, बहुत अच्छी बात है। तो इस चीज़ पे Jonathan ने ये रिएक्ट किया।
देखो मैं दूसरी गेम्स कोई पेड प्रमोशन के लिए नहीं खेलता हूँ। अपन मैं वो गेम खेल रहा हूँ जो मुझे स्टार्टिंग से बनाई है, जो मैं पहले Jonathan था और अब भी Jonathan समझ रहा हूँ, पहले बहुत डिफरेंस है। तो जिस गेम ने मुझे बनाया है और मुझे यहाँ तक लेके आया तो उनको भाई सपोर्ट करूँगा ही ना बुरे टाइम्स में और गुड टाइम्स में उनको सपोर्ट करना ही है, ना कि कोई दूसरा गेम खेल रहा हूँ कोई पेड प्रमोशन की वजह से। समझ रहे हो आप क्या?
अब यहाँ पे Jonathan की बात भी बहुत सही है यार, उस बंदे को जिस गेम ने उठाया है आज वो बैन है तो वो खेल रहा है क्योंकि उसके सपोर्ट में है। और scout मादर चोद एक बात बता भोसड़ी के, तू पेड प्रमोशन करके गेम खेल के पैसे कमाए तो ठीक, दूसरे पैसे कमाए तो तेरी गांड जल रही है, हैं भोसड़ी के साले चूतिया आदमी, रियलिटी में तुझे जीने की ज़रूरत है। तू क्या बोल रहा है, तुझे कोई सेंस भी है? चल ठीक है, एक बार को मैं मान लूँ कि तू गे, बैन गेम के खिलाफ है, बहुत सही बात है, नेशन के डिसीजन के खिलाफ है, लेकिन यहाँ पे तू ऑफ स्ट्रीम गांड क्यों मरा रहा है ये बता। ये स्क्रिम्स के अंदर तू क्या माचोदाने आया अपनी?
लेफ्ट में ना, लेफ्ट में यहाँ पे ले लो, रिजस पे इनसे फाइट लो।
तो यहाँ पे सीन ये हुआ कि ये चूतिया खेल रहा था स्क्रिम्स, ग्राइंड कर रहा था और गलती से इसका माइक ग्लिच हो गया और वो कास्टिंग के ऑल माइक पे सबको सुनाई देने लग गया। यहाँ पे ये चूतिया पकड़ा गया। अगर ये वाला इंसिडेंट नहीं होता ना तो किसी को पता भी नहीं चलता कि ये गांडू इतना दोगला इंसान है जो रियलिटी में कुछ और बोलता है और अंदर से कुछ और है। बहुत सड़ी के तू एक बात पता, तूने क्या बोला कि तू किसी भी गेम को ऑन स्ट्रीम बैन गेम को नहीं खेल रहा क्या, ताकि ऑडियंस इन्फ्लुएंस ना हो। अगर चूतिया तू देश के डिसीजन के साथ है तो ऑफ स्ट्रीम हो चाहे ऑन स्ट्रीम हो, तुझे नहीं खेलना चाहिए ना वो गेम। क्यों बहुत सड़ी के क्यों कार्ड मरा रहा है तू अपनी? अब जब देखो तुम हगोगे भैया और फिर उसको खा लोगे तो लोग तो मजाक उड़ाएंगे। तो यहाँ पे Sangwan ने इसका मजाक उड़ाया, तो इसमें इसने बिना सेंस के कुछ भी बोल दिया। एक बार सुनो Sangwan ने क्या कहा और फिर इस चूती ने क्या कहा।
Bro, Scout is back.
अजीब है यार, बैन बैन होने के बाद भी भाई थोड़ा तो शांत हो चलो रोंडो।
scout अपनी मारेगा।
भाई मैं तो पबजी खेलूंगा ही नहीं भाई, मैं पबजी खेलूंगा ही नहीं, मैं खेलूंगा फ्री फायर, मैं खेलूंगा फ्री फायर।
भाई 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 scout.
तुम मत बोलो, आवाज
भाई ऑल भी तो मस्त भाई चल रहा है मस्त बूम
सुनाई दी? ओ फक इसको तो मैं बाकी चीज़ें सुन लिया ना रिकॉर्डिंग सुन लिया। अब बताओ इस इन चूतियों को क्या क्या है इनका? अब सुनाई दिया? बताओ इन मादर चोद लोग का क्या करूँ? मुझे बताओ गाइस क्या किया जाए इनका? क्या किया जाए इन बहन के लोगों का? मैं ब्रेन फक होता है ना भोसड़ी के भीख मांग के बहन सब बढ़ाते हैं मादर चोद। यहाँ ज्ञान चोद रहा के लौड़े। बताओ ऑल चैट में माइक ऑन करके गान के गुदा के सामने बोलना बहन चोद। बात कर। अपना बजना है फिर फ्री का। बहन जो कस्टम खेलूँगा मैं आज से ग्राइंड किया कल से ग्राइंड चालू किया मैं मैं तो करूँगा ग्राइंड ऑफ टाइम करूँगा। स्ट्रीम थोड़ी करूँगा मेरे को व्यूज़ नहीं चाहिए ब्रो मेरा चैनल चल रहा है। भाई अच्छा चल रहा है बिना पबजी के। मेरे को व्यूज़ नहीं चाहिए रंडी वाली। समझ रहा है? रंडी वाली हरकत नहीं करता मैं।
ये सही है बेंचो, तुम रंडी वाली हरकत करके पबजी खेल के व्यूज़ नहीं कमाओगे, लेकिन चूतियों वाली हरकत ज़रूर करोगे। पेड प्रमोशन के चक्कर में कोई भी गेम खेल लोगे ऑन स्ट्रीम। हाँ अबे भोसड़ी की एक बात सुन, रियलिटी में आ, समझ गया? तो किसी भी चीज़ को गाली दे के जस्टिफाई नहीं कर सकता है। जो चीज़ सच है वो सच है। तूने चूतिए बोला कि तू बैन गेम को नहीं खेलेगा, फिर तू खेल रहा है वो सच है। उसने तेरे को सरकास्टिक लेकिन वो तेरे से सहन नहीं हुआ, नहीं समझ गया चूतिए? तेरे को कोई कुछ भी सच बात बोलता है तो तेरी गांड क्यों जलती, मुझे ये समझ नहीं आता। और फिर तू गंवारों की तरह गाली देने लग जाता है। पढ़ने लिखने की उनको ज़रूरत नहीं है, पढ़ने लिखने की तुझे ज़रूरत है। कोई भी चीज़ ना गाली से जस्टिफाई नहीं होती। यहाँ पे तेरी गलती थी, तुझे सॉरी बोलना चाहिए था। बैन गेम है तो चाहे वो ऑफलाइन हो चाहे वो ऑनलाइन हो, तुझे नहीं खेलनी चाहिए। और अगर तू खेल रहा है तो तुझे फालतू का ज्ञान भी नहीं चोदना चाहिए कि ये चीज़ मैं नहीं करूँगा, ये चीज़ मैं नहीं करूँगा, रंडियों की तरह मैं पबजी खेल के व्यूज़ नहीं लूँगा। और गांडुओं की तरह गांड मरा के तू पेड प्रमोशन वाली चीज़ें खेलेगा, वो चलता है ना। तो ये, ये इतना महाचूतिया इंसान है, इसको ये इसको अकल वकल नहीं है, इसको कुछ नहीं पता। तो बेटा हर चीज़ को ना गाली से जस्टिफाई करने से अच्छा है वर्ड से जस्टिफाई करो, कुछ लॉजिकल रीज़न दो। और इस चूतिए को कल मावी ने ऑन स्ट्रीम कॉल किया तो उसने पता है उसी ऑडियंस को गाली दी जिस ऑडियंस ने इसको बनाया है। सुनो एक बार ज़रा।
वो तेरे को गालियाँ देगा।
अरे scout मैं भी लाइव स्ट्रीम कर रहा हूँ ये लोग बोल रहे हैं कि scout exposed क्या हो गया?
हाँ बोल। उनकी मम्मी चोद दी मैंने लास्ट।
<laughs>
अब इसके इसी स्टेटमेंट से आप लोगों को समझ जाना चाहिए कि ये बंदा कितना चूतिया है और आप लोगों को कितना चूतिया समझता है। और सुन scout, अपनी ये तेरी ही ऑडियंस है और तू इसी को गाली दे रहा है। किसी दिन साले ये उल्टे पड़ गए ना तेरे ऊपर तो तेरी माँ चोद देंगे खड़े खड़े, और फिर तू भी व्यूज़ के लिए रंडी रोना ही करेगा। और ये जो गंवार ऑडियंस लेके बैठा है ना तू, ये एक तो मेरे को ये समझ नहीं आता ये बंदा किसी बात को जस्टिफाई करने के लिए उसमें दो चार गालियाँ ऐड क्यों कर देता है, उससे उस चीज़ का कोई सेंस नहीं बनता है। बस इसके चूतिया ऑडियंस को समझ आता है कि ये scout ने गाली दी। तो बेटा रियलिटी में आओ, ऑडियंस तुम भी और scout तुम भी। और वीडियो में इतना ही था। जय राम जी की।